पॉसिटिव थिंकिंग विल लेट यू डू अवरी थिंग बैटर देन नेगिटिव थिंकिंग विल दूसरा अगर आप किसी चीज के बारे में सोचते हैं और इस सोचने में बहुत ज्यादा वक्त सर्फ कर देते हैं तो आप कभी भी इसे कामिल तरीके से हल नहीं कर पाएंगे ये पॉसिटिव और नेगिटिव थिंकिंग के दरमयान का जो रास्ता है आया किस तरह से पॉसिटिव एक बेहतर रास्ते की तरफ लेके जाता है और इसकी क्या वज़ा है कि जब भी हम सोचना शुरू करते हैं तो वो कभी भी खतम सोच नहीं हो सकते क्या आप सुनने के लिए त्यार हैं हेलो हेरायम माविया तारिक मोटिवेशनल स्पीकर लिडर्शिप कंसल्टन और लाइफ कोच जैसा के पहले कोट मैंने आपके साथ जिग जिगलर के कोट्स के कुछ अलफाज शेयर किये जिसमें जिग जिगलर का कहना है कि पॉजिटिव अलफाजों को पॉजिटिव जिंगलों को और पॉजिटिव जिंदगी को अगर जांचा जाए अगर पॉजिटिविटी पर रिसर्च की जाए तो जैदा असर अंदाज रिजेल्ट हमें पॉजिटिव रास्ते से मिलते है जबकि नेगटिव रास्ता हमेशा से हमें एक दलदल, एक कीचर और एक कहा जा सकता है गहराई में ले जाता है माई डियर फ्रेंड्स आखर कितना ही अंधेरा क्यों ना हो गुफा में रोशनी आखर पर जरूर नजर आती है अगर अभी तक चैनल को लाइक और सबस्क्राइब नहीं ठोका तो जरूर ठोके ताके जो अपकमिंग सेशन्स हैं वो आप तक पहुंच सके दूसरे कोड़ में मैंने बुरूसली का आप के साथ एक कोड़ शेयर किया जिसमें वो ये कह रहे हैं बुरूसली जो एक बहुत अच्छे फाइटर होने के साथ साथ एक अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर भी है जो अपने अलफाजों में ये शेयर करते हैं कि जैसे ही ये सवाल हमारे अंदर पैदा होता है कि मैं आखिर कहां पे हूँ और इस से ज़्यदा जरूरी ये है कि मैं आखिर यहां पे किस वज़ा से हूँ बिल्कुल अपने आखिरी खेलाश शेयर करूं तो अगर सोचने में ज़्यदा वक्त सर्फ कर दिया जाए यानि कि एग्जिक्यूशन अभी स्टार्ट ना किया जाए या बेहतर स्टार्ट के लिए क्या किया जाए कि एस सहाफ़ चैनल पर सेशन्स मुझूद है कि एस सहाफ़ चैनल ना सिर्फ उर्दू जबान प्रोवाइड करता है बलके इंग्लिश जबान में भी केस सहाफ़त की केस स्टेडी नियूस और किताबें मुझूद है डिस्क्रिप्शन में वाटस अप नंबर अगर आपको नज़र आ रहा हो तो ज़रूर कॉंटेक्ट करके इंग्लिश जबान में किताब हासल करें असलाम अलेको